अब आपके सारे फिसिक्स के वेस्टिन माचजाउब्स का सफाया बस अपने फोन से कुशन की फोल्टो कीचो अपको और तुरंच वीडियो सिलुशन पाओ Third Overtone क्या होती है वह देखते हैं कि Third Overtone Close Organ Pipe में क्या होती है वुद देखेंगे तो जो Close Organ Pipe है उसकी JOW Frequencies होती है वह होती है V by 4L V by 3 V by 4L 5 V by 4L 7 V by 4L And So On जो हैं पर V by 4 L है इसको हम कहते हैं fundamental frequency और कह सकते हैं कि first harmonic ये है third harmonic harmonic का मतलब कितने times of fundamental frequency ये कह है fifth harmonic ये है seventh harmonic और जो overtone की series है वो fundamental frequencies के बाद शुरू होती है तो इसको कहते हैं first overtone इसको कहते हैं second overtone तो इसको कहते हैं third overtone जो हो गया उसकी जो होती है वो होती है 7 V by 4 L तो इसका हम diagram बनाते हैं तो ये है हमारा third overtone का diagram इसमें ये जो है वो notes दे रखें जो close end पे होते हैं वो notes आते हैं ये है notes यह है nodes और anti-nodes है इसमें कितने nodes आ रहे हैं चार nodes आ रहे हैं तो option कौनसा से यह चार node है और anti-nodes जो है हर node और हर two consecutive nodes के बीच में एक anti-node आएगा तो यह anti-nodes हम दिखाते हैं ये एंटी नोड हो गया 1,2,3,4 यानि 4 ही एंटी नोड आ रहे हैं और 4 ही नोड आ रहे हैं तो option D क्या हो गया? Correct